हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे best agrolife इस कंपनी के बारे में। इससे रिलेटेड काफ़ी निवेशक के क्वेश्चन थे कि सर इस स्टॉक में हम टॉप लेवल पर खरीद कर बैठ चुके हैं, किसी ने 1500, किसी ने 1300, किसी ने 1200 रुपए पर भी खरीदा है और कुछ निवेशक ऐसे भी हैं जो इस स्टॉक को काफ़ी बॉटम लेवल पर यानी कि बहुत ही सस्ते दाम पर खरीद कर बैठे हुए हैं। तो अभी ये निवेशक के तो माइंड में सवाल आ रहे हैं कि इसके अंदर करे क्या, क्योंकि देखिए जो महंगे दाम पर खरीद कर बैठे हैं उनको ये सवाल आता ही है कि हम अभी एवरेज करें क्या, क्योंकि 50% शेयर अभी डिस्काउंट में है और कुछ निवेशक फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो उनको भी पता चल जाएगा कि इस कंपनी में अभी यहाँ पर क्या करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो डिटेल्स या जो अपडेट्स है वो यहाँ पर हम इस वीडियो में कवर करेंगे और जो सवाल थे काफ़ी निवेशक के उसके जवाब आप यहाँ पर इस वीडियो से पूरी तरीके से समझ पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में यहाँ पर हो तो। यहाँ पर हम दोस्तों जो best agrolife इस कंपनी के बारे में अगर स्ट्रेंथ के बारे में डिस्कस करें तो इस कंपनी का पूरे इंडिया में बहुत बड़ा वेटेज है, ऐसा आप यहाँ पर कह सकते हैं, क्योंकि इंडिया के जो टॉप 15 एग्रोकेमिकल के कंपनीज है उसके अंदर best agrolife इस कंपनी का नाम आता है। यानी कि ये एक बहुत अच्छे लेवल पर कंपनी है, हम ऐसा कह सकते हैं एग्रोकेमिकल के बिजनेस में। ऐसा नहीं कि बहुत इंडिया के अलग-अलग कंपनीज है और उसमें से उसका रैंक बहुत कम है, ऐसा नहीं है। एक ये स्ट्रेंथ वाला पॉइंट दिखाई देता है। और अगर आप इस कंपनी के बिजनेस को थोड़ा समझें तो ये company one of the fast growing agrochemical company है और इसके जो प्रोडक्ट्स है खास कर कर टेक्निकल्स, फॉर्मुलेशंस एंड इंटरमीडिएट्स ऐसे जो प्रोडक्ट्स है and public health product also. तो best agrolife ये कंपनी बहुत वैल्यूबल तरीके से अपने आप को यहाँ पर एक नेक्स्ट लेवल के लिए या यहाँ पर हम कह सकते हैं इम्प्रूवमेंट के लिए कोशिश कर रही है। और देखिए दोस्तों, मैं अभी इसके कुछ खास बिजनेस के बारे में डिटेल्स बताने वाला हूँ जिसको आप ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप प्रोडक्ट के पोर्टफोलियो को देखेंगे best agrolife इस कंपनी के, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि कंपनी के अंदर जो ये बड़ी गिरावट है उसके पीछे कौन से रीज़न है और कंपनी के अंदर अगर स्ट्रेंथ आ सकती है तो उसके पीछे कौन से रीज़न है। देखिए, कंपनी के अंदर चाहे पॉजिटिव यहाँ पर ग्रोथ की बात करें या निगेटिव, उसके पीछे रीज़न तो होते ही है। अगर आप दोस्तों best agrolife इस कंपनी के बिजनेस के बारे में देखेंगे तो कंपनी के पास प्रोडक्ट देख लीजिए कितने ज़बरदस्त है। खास कर कर जो प्रोडक्ट की बात करें तो कंपनी के पास सत्रह सॉरी सत्तर से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स है, 91 टेक्निकल लाइसेंसेस है एंड 396 फॉर्मुलेशन लाइसेंसेस है। तो कंपनी क्या लेवल का वेटेज रखती है आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो। एंड यहाँ पर हम जैसे कि इनके सम बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट के बारे में भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको पता है या आपने कहीं देखे हैं प्रोडक्ट वगैरह, आप फार्म या एग्रीकल्चर से रिलेटेड नॉलेज रखते हो तो आपको ये कंपनी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। एंड यहाँ पर हम जैसे कि इस कंपनी के रेवेन्यू के बारे में बात करें तो दोस्तों ये कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी आपको डाइवर्ट नज़र आएगा। खास कर कर जियोग्राफिक एरिया से यहाँ पर हम देखें तो महाराष्ट्र से best agrolife कंपनी का रेवेन्यू 20 परसेंट, गुजरात से यहाँ पर आपको 13 परसेंट, बारह परसेंट हरियाणा और मध्य प्रदेश से 11 और यहाँ पर यूनाइटेड आंध्रा जो है वहाँ पर 10 एंड पंजाब से आपको 8। तो इस तरीके से इस कंपनी का सेल्स या यहाँ पर हम कहेंगे रेवेन्यू का सोर्स आपको देखने को मिलेगा। बट अगर आप क्लाइंट के बारे में देखेंगे तो इसके पास बहुत बढ़िया क्लाइंट है, यूपीएल जैसी कंपनी और भी यहाँ पर अदर आपको कस्टमर्स देखने को मिलेंगे, जिससे इसको यहाँ पर बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट होता है। अभी देखिए रेवेन्यू कैसे जनरेट होता है और क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक बढ़िया यहाँ पर इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आपको स्टडी करना चाहिए। 40% of revenue come from this two clients. तो देखिए ये जो अब तक इसको रेवेन्यू आता है उसमें का चालीस टका सिर्फ दो क्लाइंट से आता है। यानी कि ये जो दो क्लाइंट का बिजनेस अगर अच्छा नहीं चलेगा तो बिल्कुल दोस्तों उसका इम्पैक्ट इस कंपनी पर भी होगा। और यहाँ पर इम्पैक्ट करने वाला कोई कंपनी हम यहाँ पर कह सकते हैं तो वो यूपीएल है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर यूपीएल कंपनी भी अपना अपना बिजनेस करती है, बिल्कुल सही है, बट दोस्तों उसको भी यहाँ पर ऐसे सभी कंपनीज को लेकर चलना पड़ता है। तो यूपीएल कंपनी के लिए यहाँ पर दोस्तों best agrolife कंपनी एक बड़ा प्लेयर है और इसका आप सभी को देखने को मिल रहा है कि इसके जो रेवेन्यू का सोर्स है या ऐसे बड़े कंपनीज है, तो अभी उनके ही बिजनेस उतने खास नहीं चल रहे हैं तो वो आपको क्या देंगे। और इस स्टॉक के अंदर करेक्शन के पीछे का रीज़न ही यही है। मैं जो आपको आज यहाँ पर इस वीडियो में बता रहा हूँ डिटेल्स, उसको थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करना। देखिए दोस्तों, आप जितना समझ पाए उतना आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि आप यहाँ पर इस कंपनी के अंदर निवेश कर रहे हो, किया है या करना चाहते हो, तो आपको ही इसके अंदर ये डा-, डाटा देखकर डिसीजन लेने हैं। तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ इनके अवेलेबल है और यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि इनकी कैपेसिटी कैसे है मैन्युफैक्चरिंग के और कौन से कौन से स्टेट के अंदर है। गुजरात, यहाँ पर जो नोएडा, जम्मू कश्मीर के अंदर ऐसे इनके यहाँ पर प्लांट आपको देखेंगे। डीलर नेटवर्क भी काफ़ी स्ट्रांग है, इनके पास 5200 डीलर्स है और यहाँ पर 18 स्टेट के अंदर इसका बिजनेस फैला हुआ है best agrolife का। रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर भी बहुत खर्चा कर रही है कंपनी। अभी देखने वाली बात है कि इसके प्रोडक्ट कितना वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं मार्केट के अंदर। और देखिए दोस्तों, प्रमोटर ने भी शेयर होल्डिंग तो बहुत अच्छे से बढ़ाई है और अगले तीन से यहाँ पर हम कह सकते हैं दो से तीन सालों के अंदर कंपनी अपना एक्सपोर्ट मार्केट में भी बहुत अच्छे से वेटेज बढ़ाने वाली है और बढ़ा भी रही है। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो 2040 करोड़ का इसका मार्केट कैप है और पी रेशो से स्टॉक काफ़ी अट्रैक्टिव ट्रेड कर रहा है। सिर्फ और सिर्फ 9 के करीब पी चल रहा है दोस्तों, और यही पी 60 के करीब चलता था जब ये स्टॉक टॉप पर ट्रेड करता था। और इसका रिटर्न ऑन इक्विटी अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो है 44 का, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए 34 का, और इसके यहाँ पर डिविडेंड यील्ड की बात करें 0.35 का डिविडेंड यील्ड है। तो इतना तगड़ा और शानदार यहाँ पर इस कंपनी का आपको, अ, जैसे कि हम कहेंगे वैल्यूएशन का परफॉर्मेंस दिखाई देगा। अगर आप शेयर होल्डिंग में भी देखेंगे तो best agrolife इस कंपनी के अंदर प्रमोटर ने मार्च 2022 से बहुत अच्छा इंटरेस्ट दिखाया, 45 से 50, अ, 47 कर दिया स्टेक और इसके बाद में बढ़ाकर 48 और फिर 50 एंड दोस्तों अभी 50 परसेंट स्टेक पब्लिक, सॉरी जो प्रमोटर्स है उनके पास है एंड पब्लिक के पास 37% स्टेक आपको दिखाई देगा। और एक बड़ी बात नजर आई है वो है कि डीआईएस ने भी थोड़ा स्टेक बढ़ा दिया और एफआईएस के पास भी आज भी 9.5% का स्टेक है। यानी कि ये छोटी कंपनी ज़रूर है बट बड़े निवेशक भी इसके अंदर इंक्लूड है। और यहाँ पर best agrolife इस कंपनी के अंदर करेक्शन के पीछे के रीज़न थे इस कंपनी के दोस्तों रिजल्ट। कंपनी के ईयरली रिजल्ट तो ठीक ठाक है, बट दोस्तों कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है उसके अंदर बहुत बड़ी अनसर्टिनिटी देखने को मिल रही थी बोलकर हमें यहाँ पर मार्केट में इस स्टॉक से रिलेटेड हर वक्त करेक्शन वगैरह ही देखने को मिल रहे हैं। और आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि best agrolife इस कंपनी पर कोई कर्जे का भी बर्डन नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म के बोरोइंग को देखेंगे तो कंपनी पर नाम मात्र कर्जा है, यानी कि कोई भी यहाँ पर बड़ा कर्जा है बोलकर हम ऐसा कह नहीं सकते हैं कि बहुत बड़ा करोड़ों का या इसके मार्केट कैप के हिसाब से कई गुना ज़्यादा कर्जा है बोलकर ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के बोरोइंग को देखेंगे तो बहुत कम है और हर वक्त लॉन्ग टर्म की बोरोइंग ही देखी जाती है। और दोस्तों शॉर्ट टर्म की देखेंगे तो 200 करोड़ का, 270 करोड़ का कर्जा है, बट लॉन्ग टर्म के इसके अंदर कोई इशू नहीं है, एक अच्छा पॉइंट है। और अगर आप best agrolife इस कंपनी के डिटेल्स को देखेंगे तो ये लगातार एक्वाइजेशन कर कर अपने बिजनेस को बढ़ा रही है। पिछले एक मंथ पहले की न्यूज़ है, कश्मीर के अंदर यहाँ पर सॉरी कश्मीर केमिकल्स नाम की कंपनी को 99% स्टेक के साथ एक्वायर कर लिया है इस कंपनी ने। एंड दोस्तों आप चाहे तो और भी बहुत से डिटेल्स देख सकते हैं कि ये जो कंपनी है अपने आप को एक बड़े ग्रोथ के लिए प्रिपेयर तो कर रही है। अभी देखने वाली बात रहेगी कि इसके अंदर कितनी यहाँ पर हमें ग्रोथ देखने को मिलती है और कंपनी कितना अपने आप को इम्प्रूव कर पाती है। तो best agrolife इस कंपनी के स्ट्रेंथ को या बिजनेस को आपको धीरे-धीरे अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना पड़ेगा। और दोस्तों जैसे कि स्टॉक से रिलेटेड डिस्कस यहाँ पर हम करें तो अगर यहाँ पर हम best agrolife इस स्टॉक को अगर देखें तो पूरी तरीके से इसने हमें रिटर्न के नाम पर कोई अच्छा कमाई तो कर कर नहीं दिया है पिछले, जैसे कि हम कह सकते हैं एक साल के अंदर के रिटर्न्स को भी देख ले तो कोई खास अच्छा परफॉर्मेंस इसके अंदर नहीं दिखाई देता है अगर आप यहाँ पर डिटेल्स में अंडरस्टैंडिंग कर ले तो। एक बड़ी बात कहाँ पर आती है दोस्तों, पाँच सालों में, पाँच साल पहले यही शेयर ग्यारह रुपये पर ट्रेड करता था और आज कहाँ पर है आप खुद देख लीजिए। ग्यारह रुपये से आज, आज भी किसी ने यहाँ पर पाँच साल पहले निवेश किया है तो वो आज भी साढ़े सात हज़ार परसेंट में बैठा हुआ है। और लॉन्ग टर्म की जर्नी देखेंगे तो उससे भी कमाल की है। 2016 में ये शेयर देखिए कहाँ पर चलता था, ग्यारह पंद्रह रुपये पर चलने वाला शेयर है ये, और आज कहाँ पर है। इसके अंदर पचास साठ परसेंट के करेक्शन आते हैं। अभी किसी ने खरीद कर पहले से रखा है तो ज़रूर इस स्टॉक के डिटेल्स देखकर आगे बढ़ने की कोशिश कर सकते हैं। Thank you so much.